दोस्तों रिलायंस पावर की बात करें तो यहाँ पे क्वार्टर फोर की डेट आ चुकी है। बहुत जल्द हमारे सामने क्वार्टर फोर का रिजल्ट होगा। अब रिजल्ट की संभावना क्या बन रही है, क्या इस बार भी कंपनी को लॉस ही होगा या कंपनी आ जाएगी प्रॉफिट में? तो पिछले कुछ दिनों से देख सकते हैं कि कंपनी का कारोबार तेजी से बढ़ रहा है, कंपनी ग्रीन एनर्जी के पोर्टफोलियो के साथ आगे बढ़ रही है। इसके अलावा बांग्लादेश का इनका जो प्रोजेक्ट है वो भी आने वाले समय पूरा होता हुआ दिखाई देगा जल्दी। तो यहाँ पे बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा सपना सोचा है जिसका फ़ायदा रिलायंस को पूरी तरह से हो सकता है। वैसे अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की सारी कंपनियां नीलाम हो रही है। अब आप देख सकते हो कि रिलायंस कैपिटल भी नीलाम होने जा रही है। इससे पहले भी देखें तो उनकी बहुत सारी कंपनियां ऑलरेडी बैंक्रप्सी के तहत नीलाम हो चुकी है। अब ऐसे में अनिल धीरूभाई अंबानी के पास सिर्फ रिलायंस पावर और रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ही बची है जिनको वो आगे लेके जाएंगे। और इसके लिए इन्होंने अपने यहाँ पे देख सकते हो कि प्रमोटर की होल्डिंग को मजबूती से बढ़ा रहे और ये आने वाले समय रिलायंस पावर के लिए एक मजबूती का सबूत भी है। वो कुछ यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं अपना। पिछले दिनों उन्होंने 500 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट भी किया था। तो ये जो सारी बातें साबित कर रही है कि रिलायंस पावर आने वाले समय कुछ कमाल कर सकता है। तो यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से उन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे और जानेंगे क्या ये वाकई में स्टॉक मल्टीबैगर बन सकता है। इस समय इसकी प्राइस तो बहुत नीचे है, लेकिन एक समय जब इसका आईपीओ आया था स्टॉक 400 के आसपास था और तब से स्टॉक लगातार नीचे भी आया, वन रुपीज़ तक चला गया था स्टॉक कोविड काल में, लेकिन अब देख सकते हो कि अच्छा खासा इसने उस लेवल से रिटर्न भी दिया। तो इन सारी बातों को जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम फ्राइडे के कारोबार की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 12.60 पर हुई, यानी शुरुआत पॉजिटिव हुई। गुरुवार की क्लोजिंग 15.50 पर थी। इंट्राडे में 12.10 का लो भी बना, लेकिन जो हाई है वो 12.70 का है। तो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अपडाउन देखने को मिला। कुछ बड़ी डील के माध्यम से यहाँ पे खरीदारी भी हुई और कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी हुई, इस वजह से गिरावट का माहौल देखने को मिला। 12.30 पर देख सकते हो 1.60% की गिरावट थी। पिछले दिनों स्टॉक काफ़ी अच्छा दौड़ा भी है, आपने देखा होगा नौ नौ रुपये से स्टॉक बारह रुपये तक आया। लेकिन आपको ये ध्यान होना चाहिए कि कोविड काल में स्टॉक मात्र वन रुपीज़ के आसपास था। तेरह मार्च 2020 को देख सकते हो इसकी प्राइस 1.40 थी, लेकिन वहाँ से ये जो दौड़ा तो आप देख सकते हो इलेवन तक चला गया था। तो इलेवन तक स्टॉक जाने के बाद आप देखें तो इसके अंदर एक नई तेज़ी का दौर फिर शुरू हुआ जब वर्दे पार्टनर्स ने एक बड़ा इन्वेस्टमेंट किया और उस इन्वेस्टमेंट के बाद स्टॉक रॉकेट के गति से दौड़ा और फिर ये आप देख सकते हो कि 25 तक चला गया, यानी महीने भर के अंदर ही स्टॉक दुगना हो गया। उसके बाद में इसमें प्रॉफिट बुकिंग हावी हुई, स्टॉक लगातार नीचे आया।
इस समय देखें तो ये निवेश का मौका बन रहा है। वॉल्यूम काफ़ी शानदार स्टॉक के अंदर आप देख सकते हो। पिछले एक महीने पहले इसका सिक्स करोड़ का वॉल्यूम था, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले फाइव करोड़ का वॉल्यूम था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और थर्सडे को फाइव करोड़ का वॉल्यूम था, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और फ्राइडे को भी फाइव करोड़ का वॉल्यूम है। लगभग एक जैसे वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। इसका मतलब स्टॉक बहुत ज़्यादा स्टेबल है। अब reliance power के लिए जो सबसे अच्छी गुड न्यूज ये है कि बाज़ार में फिर से एफ आई लौट आए और एफ आई इस समय जम के जो खरीदारी करे, इसका मतलब ये है कि एफ आई के दम पे यहाँ पे आने वाले समय में इस स्टॉक में तेज़ी बनती हुई दिखाई दे सकती है। अगर हम एफ आई की बात करें तो पिछले कई समय से आप देखें तो पूरे अप्रैल महीने में वो लगातार माल बेच रहे थे, बिकवाली कर रहे थे, लेकिन पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से वो खरीदार बन चुके हैं। आप देखें तो छब्बीस अप्रैल को उन्होंने one thousand two hundred fifty seven को की खरीदारी की, सत्ताईस अप्रैल को उन्होंने one thousand six hundred fifty को की खरीदारी की, तो फ्राइडे को उन्होंने three thousand three hundred four को की खरीदारी की और ज़बरदस्त देख सकते हो कि ये आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। और अब ये जो आंकड़ा भी पॉजिटिव हो चुका है, यानी इस महीने में five thousand seven hundred eleven crore की उन्होंने खरीदारी की है और ये बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है। और वैसे अगर आप देखें तो जो सबसे बड़ी बात है कि reliance power में एफआई का बहुत भारी निवेश है। अगर हम एफआई की बात करें तो इस समय उनकी seven point three five percent की होल्डिंग है क्वार्टर फोर में। दिसंबर में ये थोड़ी सी ज़्यादा थी, seven point eight three percent के आसपास थी और इससे पहले सितंबर में seven point nine seven percent के आसपास थी। तो देख सकते हो कि होल्डिंग थोड़ी सी दो क्वार्टर से कम हुई है, लेकिन अभी भी काफ़ी अच्छी होल्डिंग है। किसी पेनी स्टॉक के अंदर सात प्रतिशत होल्डिंग एफआई की होना बड़ी बात होती है, यानी एफआई की पसंद बना हुआ स्टॉक। फिलहाल प्रमोटर की होल्डिंग भी यहाँ पे twenty four point nine percent नहीं ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास है। डीआई की बात करें उनकी holding three point two seven percent थी दिसंबर, इस समय three point one seven percent है, मामूली सी होल्डिंग कम हुई है। गवर्नमेंट की भी हमें पॉइंट जीरो वन परसेंट की होल्डिंग है और जनरल पब्लिक के पास sixty four point four seven percent के शेयर है। अब यहाँ पे देख सकते हो कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर की डेट डिक्लेयर कर दी है। कंपनी तीन पाँच दो हज़ार तेईस यानी तीन मई को अपना क्वार्टर फोर का रिजल्ट डिक्लेयर करेगी। तो ये डेट हमारे सामने आ चुकी है और इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए ऑलरेडी ट्रेडिंग विंडो क्लोज है। जो ये ट्रेडिंग विंडो आप देख सकते हो पाँच मई को खुलेगी। तब तक के लिए आप देख सकते हो चाहे प्रमोटर हो या फिर बोर्ड के सदस्य हो या एम्प्लॉय, सबके लिए ट्रेडिंग विंडो बंद है, क्योंकि सेबी का लॉ है एक बार रिजल्ट की संभावना बन जाती है उसके बाद में ट्रेडिंग विंडो क्लोज किया जाता है ताकि कोई भी उसका गैर फायदा ना उठाए। तो अब जल्दी ही हमारे सामने रिजल्ट होगा। और रिजल्ट की बात करें तो आप देख सकते हो कंपनी के प्रदर्शन में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। 2019 में अगर देखें तो इनका जो रेवेन्यू 8.53 थाउजेंड को बीच के आसपास था और कंपनी को 2.95 थाउजेंड को बीच का लॉस हुआ था। 2020 में रेवेन्यू घट के 8.20 थाउजेंड को बीच तक आ गया और लॉस बढ़ के 4.08 थाउजेंड को भी तक पहुंच गया। 2021 में देख सकते हो एक शानदार बाउंस बैक देखने को मिला।
रेवेन्यू बढ़ के eight point four two thousand crore तक पहुंच गया और कंपनी को पॉइंट टू थ्री करोड़ का प्रॉफिट हुआ। लेकिन 2022 में फिर से रिवेन्यू कम हुआ, seven point seven zero thousand crore का रिवेन्यू मिला और पॉइंट सिक्स वन थाउजेंड करोड़ का लॉस हो गया। तो 2022 फिर से कंपनी के लिए ठीक नहीं था, लेकिन अब लग रहा है कि पॉजिटिव संभावना बन सकती है। आप देख सकते हो पिछले एक साल की भी बात करें, दिसंबर 2021 में 1796 करोड़ का जो रेवेन्यू था वो दिसंबर 2022 में बढ़ के 1886 करोड़ तक पहुंचा, यानी पिछले एक साल में रेवेन्यू बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और अब की बार इससे भी शानदार रेवेन्यू होने की पूरी संभावना है। प्रॉफिट लॉस को देखें तो दिसंबर 2021 में 97.22 करोड़ रुपीज़ का लॉस था, लेकिन मार्च में ये लॉस बढ़ के 658 करोड़ तक पहुंच गया था। लेकिन उसके बाद में लॉस में कमी आई, फिलहाल 290 करोड़ का लॉस होता है दिसंबर में। इस बार हो सकता है कि कंपनी कुछ लॉस में और कमी दिखाए तो फिर एक पॉजिटिव माहौल बन सकता है, और अगर प्रॉफिट में आ गई तब तो फिर एक शानदार तेजी का दौर भी शुरू हो सकता है। अब यहाँ पे देख सकते हो सरकार ने एक बड़ा प्लान बनाया है। सरकार 500 गीगावाट की कैपेसिटी पाना चाहते हैं 2030 तक। तो ये ग्रीन एनर्जी का जो पोर्टफोलियो है इसको पूरा करने के लिए अब सरकार ने जो कोशिश है बहुत तेज़ कर दी है। अब देख सकते हो कि फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में ही 50 गीगावाट के टोटल बीड लाए जाएंगे, यानी 50 गीगावाट की कैपेसिटी पाई जाएगी 2024 में, और इसी रफ्तार से आगे बढ़ा जाएगा। फिलहाल अगर इंडिया की ग्रीन एनर्जी की कैपेसिटी देखें तो 125 गीगावाट की कैपेसिटी है। सबसे बड़ी बात है, सरकार ने प्लान बनाया कि अप्रैल से लेकर जून के बीच यानी क्वार्टर वन के दौरान 15 गीगावाट का पहला टेंडर लाए जाएंगे। उसके बाद ऐसे ही तेज़ी से टेंडर बढ़ाए जाएंगे, यानी पूरे साल के अंदर 50 गीगावाट के टेंडर लाए जाएंगे। यानी अब सरकार ने कमर कस ली है। यहाँ पे देख सकते हो कि पावर मिनिस्टर आर के सिंह की तरफ से कहा गया कि हमने कमिटमेंट किया हुआ है कि 2030 तक 500 गीगावाट की कैपेसिटी को पाना है ग्रीन एनर्जी के माध्यम से, और इसके लिए हमने तैयारी कर ली है। जल्द से जल्द बिडिंग प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ लाई जाएगी जिससे उस कैपेसिटी को पाया जा सके। तो कुल मिला के जैसे कि सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी में कंपनी सक्रिय है रिलायंस पावर, तो इसका फ़ायदा सीधा मिलेगा। और वैसे भी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ रहा है इस समय, बिजली की शॉर्टेज हो रही है, तो इसकी वजह से भी देखें तो रिलायंस पावर को फ़ायदा होगा, क्योंकि इसका डिस्कॉम का कामकाज है, कंपनी डिस्ट्रीब्यूशन का काम कर रही है, कंपनी फॉसिल फ्यूल्स और नॉन फॉसिल फ्यूल्स दोनों में ही काम कर रही है। ऐसे में इसको फ़ायदा बहुत ज़्यादा होने की संभावना है। तो ये जो क्वार्टर फोर है, इसके बाद में जो क्वार्टर वन होगा वो इससे भी शानदार हो सकता है। कंपनी के फंडामेंटल देखें तो मार्केट कैप 4557 करोड़ का है, करंट प्राइस 12.20 है, लो इसका 9 का और हाई 25 का। तो अभी स्टॉक ऊपर के लेवल से अभी काफ़ी नीचे है। बुक वैल्यू इसकी 31.20 की है, तो आप देख सकते हो बुक वैल्यू से ही लगभग 9 रुपये नीचे आपको मिल रहा है। और आर ओ सी इसका 5.01%, R O E minus four point five five percent है, फेस वैल्यू 10 है। तो कुल मिला के इसमें एक मौका बनता है खरीदारी का। अभी अगर हम इसकी रेटिंग देखें तो मास्टर रेटिंग 5 स्टार में से 4 स्टार की रेटिंग है, जो काफ़ी शानदार कही जाएगी। लेकिन इसकी E P S strength weak है, 5 स्टार में से 2 स्टार की रेटिंग है। इसकी बायर डिमांड बहुत अच्छी है, 5 स्टार में से 5 स्टार की रेटिंग निकल के आ रही है। और इसकी प्राइस स्ट्रेंथ एवरेज है, क्योंकि 5 स्टार में से 2 स्टार की रेटिंग है और ग्रुप रैंक के मामले में भी 5 स्टार में से 2 स्टार की रेटिंग है। कुल मिला के इसकी रेटिंग अच्छी दिख रही है।
अगर हम कंपनी की परफॉर्मेंस देखें तो पिछले एक महीने में ये स्मॉल कैप और पावर इंडेक्स से काफ़ी अच्छा दौड़ा है। आप देख सकते हो रिलायंस पावर में हमने 29.79% का ज़बरदस्त रिटर्न देखा है। इस दौरान अगर हम बीएसई पावर इंडेक्स की बात करें तो मात्र 4.36% की ही तेज़ी देखने को मिली है और बीएसई स्मॉल कैप में 9.67% की तेज़ी बनी है। तो ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया पिछले एक महीने में, यानी स्टॉक फिर से दौड़ने को तैयार हो चुका है। ईयर टू डेट के हिसाब से अभी देखें तो 14.9% की गिरावट है रिलायंस पावर में। इस दौरान आप देखें तो बीएसई पावर इंडेक्स में भी 14.55% की गिरावट हुई है, यानी जितना पावर इंडेक्स गिरा उतना ही रिलायंस पावर में भी गिरावट हुई है। यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा गिरावट आपको दिखाई नहीं देगी। स्मॉल कैप में 0.03% की गिरावट हुई है। तो कुल मिला के देख सकते हो रिलायंस पावर की परफॉर्मेंस इतनी ख़राब नहीं है, स्टॉक काफ़ी अच्छा है और एक छोटा पेनी स्टॉक है, जैसे ही मौका मिलेगा ये थ्री डिजिट में जाने की ताकत भी रखता है। तो एक नज़रिया लॉन्ग टर्म का लेकर निवेश किया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.